हारुफीक्स सैमसंग एटेन ब्लेक एंड वाइट डिस्प्लेइ प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हो कि कैसे आप जी आपने सैमसंग डिवाइस में ब्लेक एनवाइड होते हैं उसका स्क्री जैसा यहां पर दोस्तों आपको दीखाए दे रहाएं आपका एंड ऊचुका है तो फिर दोस्तों यहां पर होसकतussen है कि आपका बैट टाइममोडू इनेवल हो गया होगा या फीर कुछ और सेटिंगं अपने इनेवल कर दिया होगा झिस शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बैल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप उनलाइन पैसा कमाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा कि किसी भी प्रॉब्लेम की रिगार्डिण पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेंसेज भी कर सकती है चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है आप सेटिंग पर जाए ठीक है सेटिंग पर जाके दोस्तों डिस्प्ले मोट इनेबल कर हुआ उसके बाद आपको नीचे में जाना है डिजिटल वेल बिंग एन पेरेंटल कॉंट्रोल पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है बेट टाइम मोट और आपका जो बेट टाइम मोट है उसको बन कर देना है शेडूल पर आपको सेट हाई कॉंफर्ट शिल्ट बन कर दीजिये और 울िगी इंएंसमेंट पहुअ चाहिए ठीज तो यहाँ पर सारे संटिंग अफ होना चाहिए नदा हाई कॉंट्रेस्ट फॉंट हाई लाइट बटन कलर इंवेंशन और सबसे इंपोर्टेंट सेटिंग जो है कलर करेक्शन ठीक है तो इसको बंद कर दीजिए तो इतना करने के बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम सौफ हो जाएगा सारे साथ दोस्तों फिर अपडेट नहीं है झाल राइट